Hi viewers, मैं के स्टूडियो में आप सभी के वेलकम। आज बात करते हैं धरमेंदर की फैंबली यानि इशा देवल की। इशा देवल ने अपने पिता को लेकर एक बहुत बड़ा खुलासा किया है और उनोंने ये कहा कि मेरे पिता घर में बिल्कुल ऐसे होते हैं जैसे उनकी सोच नहीं बिछड़ी होई है इशा देवल का कहना ये है कि मेरे पिता धरमेंदर मेरी शादी उस वक्त कराना चाहते थे जब मैं 18 बरेश की थी और फिल्मों में आने के लिए तो मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्रम्स को फिस करना पड़ा जैसे कि आप सब जानते हैं कि इशा देवल ने आज से बाई कुरस पहले बोनी कुपूर की फिल्म मेरे दिल में कहारखा से अपने फिल्मी केरियर का आगास किया उसके बाद अब लेटेस इंटर्वियू में इशा देल ने अपने पिता धर्मिंदर को लेकर एक बड़ा खुलासा किया जिस पर लोग उनको ट्रोल भी कर रहे हैं इशा ने कहा कि मेरे पिता धर्मिंदर घर में एक रूबिश सोस रखने वाले हैं यानि वह एक पंजाबी फैमिली से ब्लॉंग करते हैं जहां पर बहुत ज़्यादा सक्त महौल है इशा का कहना ये है कि मैं बड़ी मुश्किल से फिल्मों में आई और उसके लिए मुझे अपने पिता को मनाने में बहुत धिकते आई इशा कहती है कि मुझे एक वो वक्त भीयाद है कि जब घर से देर तक बाहर रहने के लिए मुझे छूट बोलना पड़ता था इशा कहती है ये इस लिए कि मैं एक सब घराने से तालग रखती हूँ मेरी फैमिली में महीलाओं के साथ ऐसा ही होता है बहुत कम उड़ों में उनकी शादी कर दी जाती है लेकिन मेरी परविश थोरी से मुखिलर तरीके से मुझे इशा नहीं बताया कि मुझे घर से बाहर रहने के लिए छूट बोलना पड़ता था यानि के मैं बहुत देर घर से बाहर नहीं रह सकती थी मैं मिनी स्कट नहीं पहन सकती थी क्योंके इस पर सक्ती से पापन दी थी अब इशा के इस प्यान को लेकर कुछ लोगों ने उनको सकती से ठ्रोल किया क्योंके धर में बॉलिवूड फिल्म ड़स्ट्री का एक बड़ा नाम है कुराणे लोगों का कहना ये है कि इशा को यह बाते नहीं करने चाहिए थी क्योंके गर की बाते हैं मप मैंने कीसको